हेलो माई डियर स्टूदेंट विलकम बैक तो माई यूटूब चानल माथमाटिक्स आसान भाय महेंदर सर्थ तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम कंटीन्यू कर रहे हैं CA Foundation का Business Mathematics तो लास्ट वीडियो लेक्चर तक हमने Business Mathematics का Chapter No.1 डाट इस Ratio, Proportion, Indices and Logarithm प्रिवियेस येर्स के जितने भी क्योश्चन थे सब हमने सॉल्ड कर लिया था तो आज हम ये सेम चाप्टर राने की Chapter No.1 का जो आपका मॉडियूल है जो आपका CA Foundation का जो बुक है Business Mathematics, Statistics and Logical Reasoning का उसका हम Chapter No.1 डाट इस Ratio, Proportion, Indices and Logarithm का मॉडियूल के जितने भी क्योश्चन है हम सॉल्ड करने वाले हैं तो वीडियो लेक्च्छर बहुत इंपॉर्टेंट है एंट तक वीडियो जरूर देखना और अगर वीडियो अच्छा लगेगा इसे लाइक करके Maximum students को share कर देना तो चलो स्टार करता हूँ exercise 1a जिसमें हम स्टड़ी करेंगे रेशियो और प्रपोर्शन के बारे में तो चलो स्टार करते हम लोग exercise वान से तो exercise 1 ए में देको first question आपको दिया है mcq का the inverse ratio of 11 is to 15 तो आपको basic concept पता ही है basic concept के उपर वीडियो आप जा कर देख सकते हो तो यहां पर लिखा है the inverse ratio of 11 is to 15 11 is to 15 में जो 11 है उसे हम बोलते हैं antecedent या उसे हम बोलते हैं first term of the ratio और जो 15 है उसे हम बोलते हैं consequent याने कि second term of the ratio तो जब आपको inverse ratio लिखना है तो जस्ट क्या करना है जो consequent है उसे antecedent बना देना है और जो antecedent है उसे consequent बना देना है तो 11 is to 15 का inverse ratio आएगा 15 is to 11 तो इसका answer आएगा option a 15 is to 11 तो option a आपका correct है तो answer इसका आएगा ठीक है this way second question देखते क्या है question number two है the ratio of two quantities is three is to four दिया है if the antecedent is 15 यह antecedent देखो अभी 3 है तो अगर antecedent 15 हो जाएगा then what is the consequence बहुत इजी है आपको जो ratio दिया है देखो आपको three is to four दिया है आप इसे three upon four लिख सकते हो question में क्या बोल रहा है कि अगर antecedent 15 हो जाएगा तो यह antecedent है 3 और यह consequent 4 तो antecedent 15 होगा तो consequent क्या आएगा बहुत easy है antecedent को 15 करने के लिए आपको five से divide करना पड़ेगा because 15 को अगर आप three से divide करो तो five आएगा यानि कि अगर आप five से multiply करोगे तो यह 15 हो आएगा तो यहां पर भी आपको five से multiply करना बोड़ेगा that means अगर आप numerator को five से multiply कर रहे हो तो denominator को भी आपको five से multiply करना होगा तो कितना हो जाएगा यह देखो five त्रीजा आपका 15 हो जाएगा डिवाइड बाइव five fours are 20 हो जाएगा so if the antecedent is 15 what is the consequence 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 20 आएगा तो आपका जो option डी है देखो यह correct है तो answer आपका डी आएगा तो क्योशन नम्बर टू भी सॉल्ड हो गया और से क्योशन पर थ्री देखो आपको पूच रहा है question है the ratio of quantities is five is to seven though quantity का ratio five is to seven है if the consequence of its inverse ratio is five then what is the value of antecedent आपको पोच रहा है ठीक है जो given ratio है वो five is to seven ठीक है five is to seven है तो हम इसे देखो five upon seven लिख सकते हैं आप क्या बोल रहा है if the consequence of its inverse ratio यानि कि इसका inverse लेना है तो inverse क्या हो जाएगा seven upon five हो जाएगा इसका inverse ratio लोगे तो आपको seven upon five मिल रहा है तो वहीं बोल रहा है कि इस इनवर्स इफ दो कॉंसेक्वेंट आफ इस इनवर्स रेशियो तो इनवर्स रेशियो का consequence कितना बोल रहा है five है consequence five है तो वार्ट इस दे antecedent antecedent 7 हो जाएगा तो आंसर इसका seven आएगा that means option c आपका correct है यह option देखो आपका right है बहुत ही simple था solve हो गया question 4 देखो आपको दिया question है the ratio compounded of two is to three nine is to four five is to six and eight is to ten तो four ratio दिया है आप एक compounded ratio निकालना है तो compounded ratio निकालने के लिए simply क्या करना है इच रेशियो का antecedent multiplied with antecedent and consequent multiplied with consequent करना है ठीक है तो देखो फर्स्ट रेशियो क्या दिया है आपको two is to three यानिकि two upon three multiplied करोगे second ratio five nine is to four है तो आप nine by four लिखोगे multiplied by third ratio है five is to six तो five upon six लिखेंगा multiplied by and fourth ratio is eight is to ten है तो eight upon ten लिखोगे cancellation कर दो आपको compound ratio मिल जाएगा देखते हैं क्या cancellation होता है यहां पर four वां सा और यह four two is a cancelle होगा two one's a देखो two five is a cancel होगा फिर आपको यह five five cancelle होता है देन three one's a three three's a cancel होगा then three one's a three two is a cancel होगा फिर देखो आपका यह two to be cancel हो जाएगा तो everything gets cancelled and when the everything gets cancelled आपको 1 मिलेगा या आप इसे 1 upon 1 यानि की 1 is to 1 भी लिख सकते हो so what is the compounded ratio of all these 4 given ratio answer आपका आएगा 1 is to 1 that means option A देखो यहाँ पर correct है बहुत ही आसान था solve कर दिया हमने now see question of 5 देखो आपको पूछा है question में 5 है the duplicate ratio of 3 is to 4 is तो 3 is to 4 का हमें duplicate ratio निकालना है duplicate ratio का meaning होता है कि जो भी ratio आपको दिया है first term और second term का square कर देना है यानि कि antecedent and consequent का square करना है उसे हम बोलते है duplicate ratio तो आपको ratio क्या दिया है 3 is to 4 दिया है तो इसका duplicate ratio क्या हो जाएगा आपका 3 का square is to 4 का square हो जाएगा सो यह आपका हो जाएगा 9 is to 16 हाएगा that means option c आपका correct है बहुत easy है now equation number 6 देखो पूछ रहा है equation number 6 है the sub duplicate ratio of 25 is to 36 तो सब duplicate का meaning होता है कि जो भी ratio का term दिया है दोनों term का हमें square root लिख देना है तो आपको 25 is to 36 दिया है ना तो सब duplicate ratio क्या हो जाएगा under root 25 is to under root 36 हो जाएगा 25 का under root आपको मालिम है 5 का square होता है 25 तो 25 का square root 5 आएगा is to 36 का square root आपका 6 आएगा तो what is the sub duplicate ratio of 25 is to 36 answer है 5 is to 6 that means आपका जो option d है वो देखो यहाँ पर correct हो गया question number 7 देखो हमें पोच रहा है question है the triplicate ratio of 2 is to 3 तो triplicate ratio में जो भी ratio का term आपको दिया है just उसका आपको cube ले लेना है ठीक है यह ध्यान में रखो आप तो आपको ratio कितना दिया है देखो यहाँ बें 2 is to 3 दिया है हमें इसका triplicate ratio निकालना है तो just cube ले लो तो यह जाएका देखो ट्रिपलीकेट ratio 2 raise to 3 is to 3 raise to 3 2 raise to 3 2 into 2 into 2 8 मिलेगा आपको इस टु ट्री का क्योब करोंगे तो आपको 27 मिलेगा so 8 is to 27 is the triplicate ratio of 2 is to 3 that means आपका जो option ए है वो correct है नेक्स्ट क्योचन देखो आपको क्यूचन बर 8 दिया है दस सब ट्रिप्लिकेट रहेगा तो जो भी आपको रिशियो का टम दिया है यानि कि जो एंटिसेडेंट एंड कॉंसेक्विंट है उसका हमें क्यूव रूट लेना होता है तो आपको देखो यहां पर रिशियो क्या दिया है क्य़ियो हुआ रूट ओ एट को हम टो इन्टू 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 इनू ऑसकते हैं एस्टू क्योट रूट ऑफ ट्व encant 67 को हम 3 in daily लि则 सकते हैं घटतो देखो थ्री इन्टू इन्टू घ्री नम्बर्थ से त्री टाइंस से तो इसका क्या सॉब रूट सम नूम्बर शुचुख सूब इसे कि रीसे में स्ट रिखते क्यों स्टों की नूबर用ड कastic क्यों आएगा और यह सब गतरिया और कि पोक्री गालते में पूंज़ी सब च्थे आएगा जो सब्क्रेबर No. 8 सौल कर दिया है बहुत ही आसान है बेशिक तो आपको पता यह और सारे मैंनेम पुविनस के सारे क्यों मैंने आपको amp कर दिया कुछन है दर रेशियो गमपाउंड एद ओफ फोर इस टू नाइन डो डूप्लिकेट रीजियो आप त्री इस टू फोर जो एक्वार्डिंग जैसा आपको दिया है वैसे दिखुड मैं सॉल करता हूं दर रिशियो कम सब्सक्राइब करना। निकालना एंड जो आपको करना रहता है किबन रेशियो का ठीक है तो देखे बब देख सो यह घंड मुझाए निकालना है और आपको पता है duplicate ratio कैसे निकालते हैं हम लोग square करते हैं 3 का square अपन यह हो जाएगा देखो आपका 4 का square देखते कितना मिलता है हमें अब यह 3 का square देखो मैं लिखता हूँ 4 by 9 multiplied by 3 का square क्या हो जाएगा 9 4 का square 16 हो जाएगा तो यह 99 देखो आपका cancel हो गया 4 और 16 भी cancel हो जाएगा तो फोर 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 जा 16 तो आंसर आपका कितना आएगा 1 इस टू 4 आएगा तो 1 इस टू 4 डैट मेंस option यह आपका देखो यहां पर correct है ठीक है बहुत ही सिंपल था सॉल्ड हो गया next देखो question number 10 पूछ रहा है question number 10 है the ratio compounded of यहां पर भी हमें compounded ratio निकालना है so the ratio compounded of 4 is to 9 हा तो मैंने यहां पर देखो लिख दिया 4 इस टू 9 यानिकि 4 by 9 multiplied by the duplicate ratio of 3 is to 4 तो 3 is to 4 का duplicate चाहिए यानि कि 3 का square और 4 का स्क्वेर करना होगा तो 3 का स्क्वेर 9 हो जाएगा 4 का स्क्वेर कितना होगा 16 multiplied by the triplicate ratio of 2 is to 3 so 2 is to 3 का triplicating का लेंगे बाद देख कंपाउंड करेंगे तो 2 is to 3 का triplicate यानि कि क्यूब करना पड़ेगा आपको तो का क्यूब कितना होगा माले में आपको 8 हो जाता है divided by 3 का क्यूब करोगे तो आपको 27 मिल जाएगा अगें मुल्टिप्लेट वैर एंड क्या बोल रहा है 9 is to 7 तो मैं यहां पर 9 upon 7 लिखूंगा ती जो ट्रिप्लिकेट रिश्यों बोला है ना वह सिर्फ 2 is to 3 के लिए बोला हां 9 is to 7 को नहीं बोला है त्रिप्लिकेट ध्यान में रखो आप सॉल कर देते हम लोग देखते क्या कैंसलेशन यहां पर होता है यह देखो आपका 11 Kont мат Cancel हो जाएगा दिन देखो 2009 あぁ कैंसल होता है फिर देखो午 11 और 14 कैंसल होता है फिर देखो 9 वन 2 और 9 तg 27 कैंसल होता है तो नूमरिटर में बच रहा है और डिन्हामाइटर में सय्भें系ורिस्धalı जब क्या मिलेए रेशियों आपको मिलेगा 221 सो जो आपका option c है वो देखो और करेक्ट है स्वार्ट है वह सिंपल कर दिया आप न उसी क्यों में 11 देखो आपको क्या दिया question है रेशियो और डूप्लिकेट रेशियो आफ फोर इस तो फाइट यहाँ पर हमें पॉन्ट रेशियो ही निकालना है सो देरेचियोग्योगों डॉप्लिकेट रेशियोगए फॉरस हिस तो बस दो defin रिंफर बॉला से गॉल रहा है जो भी लेशियो का प्रॉब कर देना है तो बन्त क्यूबिकुमि औ ऊछाएगा औरिंपर क्यूबिन .... 3 x 3 x 3 तो 27 हो जाएगा तो 1 x 27 लिग दो मल्टिप्लेट वै फिर क्या बोल रहा है सब डूप्लिकेट रेशियो ऑफ 81 is to 256 तो सब डूप्लिकेट रेशियो का मेनिंग होता है कि दोनों भी टर्म्स का आपको स्क्वेर रूट लेना है तो 81 is to 256 है तो 81 का स्क्वेर रूट आपक स्क्वेर रूट तो 256 का स्क्वेर रूट 16 होता है विकाज अगर आप 16 का स्क्वेर करोगे 16 into 16 तो आपको 256 ही मिलेगा तो डूप्लिकेट रेशियो मतलब आपको स्क्वेर रूट लेना है 16 हो गया मल्टिप्लेट दक्वा गया और कुछ बोल रहा है एंड सब ट्रिप्लिके रेश्यो का मतलब होता है कि क्यूब रूट तो हमें 125 इस्टु 512 का क्यूब क्यूब रूट लेना है तो 125 को आप 5 इंटु 5 इंटु 5 3 टैम सकते हो तो 125 का क्यूब रूट तो देखो यहां पर 5 हो जाएगा डिवाइड भाइड 512 का क्यूब रूट तो 512 को हम 8 इंटु 8 इंटु 8 लिख सकते हैं सो देट 512 का क्यूब रूट क्या आएगा एट आ जाएगा तो देखो 5 इंट क्या हो गया 5 इंट इस दसब रिप्लिकेट रेशियो ऑफ 125 इस तो 512 अब इसका कंपॉइंट रेशियो हम निकाल देंगे सिंप्लिफिकेशन करेंगे देखते क्या आता है 16 16 देखो कैंसल हो गया आपका यहां पर उसके बाद फिर यह देखो 5 वन जा और यह फाइट करोगे तो 15 होता है 120 तो लिख देंगे वन अपन 120 देरफोर कंपॉइंट रेशियो क्या मिला हमें वन इस टू 120 देखते कोई option है क्या 1 इस टू 1 20 कोई भी option नहीं है तो आपका आंसर आएगा डी option डाट is none of these the question number 11 बहुत इसी था सॉल्ड कर दिया हमने ना उसी क्यों पर 12 देखो आपका पूछ रहा है question है if a is to be equal to 3 is to 4 दिया है then the value of 2a plus 3b is to 3a plus 4b का value दिया है तो बहुत एजी है हमें a is to b का ratio दिया हुआ है सो मैं दो किया करूंगा let x be the common multiple of ratio 3 is to 4 लेते हम लोग तो क्या जाएगा आपका 3x and 4x हो जाएगा मैं यहाँ पर लिग देता हूं let x be the let x be the common multiple multiple of ratio कितना दिया है 3 is to 4 दिया है therefore यहां से आपको देखो न एक का value मिल जाएगा 3x और आप यहां पर लिख सकते हो बी का value आपको मिल जाएगा 4x मैंने यहां पर x लिया है आप ए आप कुछ भी ले सकते हो के भी ले सकते हो कोई 2a plus 3b divided by 3a plus 4b का value find out करना है simple है जहाँ पर a है वहाँ पर पुट कर दो 3x जहाँ पर b है वहाँ पर पुट कर दो 4x तो यह हो जाएगा आपका देखो 2 into a का value कितना है 3x है तो 2 into 3x हो जाएगा यह प्लस 3 into b का value कितना है 4x है देखो यहाँ पर 3a तो 3 into a का value कितना है 3x प्लस 4 into b का value कितना है 4x देखते simplify करें क्या आता है यह हो जाएगा आपका देखो 6x plus 3 4 12 x हो जाएगा डिवैड भाइ 3 3 9 x हो जाएगा और यह प्लस 4 4 16 x हो जाएगा तो 6 x plus 12 x हम इसको लिख सकते हैं 18 x divided by 9 x plus 16 x यह हो जाएगा आपका 25 x x cancel हो गया तो finally आपको क्या मिला 18 upon 25 यह आप उसे लिख सकते हो 18 इस्टू 25 तो हमारा जो option देखो यहां बड़ी दिया है वह correct है 18 इस्टू 25 बहुत ही सिंपल था गाए ना सिक्क्यों में 13 देखो आपको बूच रहा है क्योंशन है टू नंबर्स आर इन दा रेशियो तो इस्टू थी दिया है इफ फोर बी सब्ट्राक्टेड फ्रॉम इच दे आर इन दा रेशियो थी इस तू फाइड तो दो नंबर्स का रेशियो हमें कितना डिया है 6-23 एक मैं यहां पर लिखूंगा ल्ट सेमी तर्णा लेट एकस बी कॉमन मल्टिपर लिख दो है यहां पर लेट एस बी दकॉ मन multiple लिखेंगे हम यहाँ पर let x be the common multiple of ratio कितना दिया है आपको 2 is to 3 दिया है therefore two numbers therefore two numbers are पता है क्या होगा therefore therefore two numbers are आपका हो जाएगा देखो यह 2x and 3x आ जाएगा x हमने common multiple ले लिया है ratio दो number का 2 is to 3 है तो first number two x हो जाएगा second number आपका 3 x हो जाएगा अब दुखेंगे क्या दिया if four be subtracted from each they are in the ratio three is to five यानि कि अगर मैं यह जो number मिला है two x तो two x में से अगर मैं four को subtract करूंगा और three x में से भी मैं four को subtract करूंगा तो जो new ratio आएगा वो three is to five आएगा so according to given condition two x minus four divided by देखो यहां पर three x minus four is equal to new ratio कितना दिया है three upon five cross multiply करोगे आपको यहां से x का value मिलेगा तो मैं देखो cross multiply करता हो कितना हो जाएगा five into two x minus four तो five two is आपका ten x minus five यहां 20 and this is equal to three को three x minus four से multiply करो तो त्री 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 पॉर्जा कितना हो जाएगा आपका 12 हो जाएगा simplify करते हैं यह हो जाएगा देखो आपका ten x minus nine x is equal to minus 20 को shift करो यह plus 20 और यह minus 12 है तो 10 x minus 9 x यह हो जाएगा आपका x 20 minus 12 यह हो जाएगा आपका eight x का value eight हो गया तो अभी हम two numbers लिख सकते हैं first number क्या आपका है two x तो यह हो जाएगा two x is equal to two into eight तो कितना आएगा 16 आएगा second number है three x तो यह हो जाएगा आपका three x is equal to three into eight तो कितना आएगा 24 therefore two numbers are 16,24 यह आपका answer आएगा तो option यह देखो आपका correct है 16,24 तो क्योंच नम्हों थार्टीन ही बहुत इसी था हमने solve कर दिया इसी ना सी क्योंच में 14 देखो आपको बूछ रहा है क्योंच है the angles of a triangle are in the ratio two is to seven is to eleven टीक है and the angles are option आपको दिया है था में पता है कि sum of the angles of a triangle equal to होता है 180 degree और ती नो भी एंगल का ratio दिया है आपको two is to seven is to eleven थाम क्या करेंगे let x be the common multiple of the ratio two is to seven is to eleven मैं आपको लिख देता हूं let x be the common multiple ठीक है let x be the common multiple लिख दो यहां पर let x be the common multiple of two is to seven is to eleven therefore three angles क्या आएगा three angles आपका आएगा first angle two x second angle आएगा seven x और third angle आएगा 11 x और आपको triangle का property पता है sum of all the angles of a triangle is equal to 180 degree that means add कर दो two x plus seven x plus eleven x equal to आपको लिखना है 180 degree तो कितना हो जाएगा seven plus two nine nine plus eleven करोगे तो यहां से आपको मिलेगा 20x is equal to 180 हो जाएगा तो x is equal to 180 divided by 20 00 cancel 18 upon two करोगे तो आपको कितना मिलेगा 9 मिल जाएगा यहां से x equal to आपको यहां से 9 मिल जाएगा एक्स का वेलू 9 मिल गया तभी आपको all the three angles मिल जाएगा first angle देखो आपको two x दिया हुआ था हम यहां पर लिख देंगे first angle two x यानि कि two into nine आपको कितना मिलेगा 18 degree मिलेगा second angle हम देखते हैं यहां पर आंसर आ रहा है 18 डिग्री 63 डिग्री और 99 डिग्री डाट मेंस ऑप्शन सी देखो यहां पर करेक्ट है बहुत एजी था हमने और आपको रेशियो दिया है देखो यहां पर 11 इस्टू सेवन दिया है देन आपको दोनों परसन का आमाउंट कितना रिसी होगा वह आपको लिखना है बहुत एजी है हम लोग सेम तिंग करेंगे लेट एक्स बीदा कॉमन मल्टिपल ओफ 11 इस्टू सेवन तो देयरफोर अमाउंट कितना हो जाएगा 11 एक्स हो जाएगा एंड यह दिखो आपका हो जाएगा 7 ठीक है अब इ यह 18 x is equal to 324 हो जाएगा तो x is equal to 324 divided by 18 कर दो कैंसलेशन करते हैं हम लोग 9 से कैंसल करते हैं देखो हम लोग यहां पर 9 2 18 हो जाएगा और फिर यह 9 3 27 27 और 5 32 54 9 6 जा कितना हो जाएगा आपका 54 हो जाएगा तो 36 अपॉन 2 करोगे ना तो आपको 18 मिलेगा यहां पर therefore amount received by person x क्या हो जाएगा 11 x that means 11 into 18 कर दो देखते हैं multiply करें कितना आता है तो 11 into 18 करोगे तो आपको 198 रूपीज मिल जाएगा second जो person y है उसका amount कितना होगा उसका amount हो जाएगा देखो आपका यहां पर 7 x दिया हुआ है तो हम यहां पर 7 x 18 करेंगे तो कितना हो जाएगा 7 x 18 कर दो तो 7 x 56 7 7 7 & 5 कितना होगा 12 126 हो जाएगा that means amount received by x कितना होगा 198 होगा amount received by y कितना होजाएगा 126 जोकर हम यह दोनों amount को add करेंगे 198 plus 126 तो आपको exact 324 मिलेगा तो देखते हैं option में आपको दिया है क्या 198 and 126 तो 198 126 option में नहीं दिया है that means आपका जो डी option है वो correct है तो बहुत ही आसान था इसे भी हमने solve कर दिया so my dear student through this video lecture हमने module का जो exercise 1a है that is ratio and proportion का हमने question number 1 से लेकर के question number 15 तक आपको solve कर दिया है तो next video lecture में मैं remaining question भी solve कर दूँगा so I hope आज का यह video lecture आपको understand हुआ रहेगा वीडियो अच्छा लगा होगा इसे लाइक ज़रूर करना maximum students को share कर देना so my dear student through this video lecture हमने business mathematics का जो chapter 1 है that is ratio proportion indices and logarithm का exercise 1a question number 1 से लेकर के question number 15 तक complete कर दिया है तो next video lecture में remaining question भी solve कर दूँगा तो next video बहुत important होगा उसे देखना मत भूलना और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा वीडियो लाइक ज़रूर करना maximum students को share कर देना और अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रिस कर देना so that मैं जो भी लेटिस वीडियो बनाऊंगा उसकी notification आपको time to time मिलती रहेगी so thanks for being with me मिलते हैं next lecture में